क्वेश्चन नंबर एक, वर्तमान समय में कितने सार्वजनिक बैंक हैं? आंसर बारह। क्वेश्चन नंबर दो, भारतीय रिजर्व बैंक कब स्थापित हुआ था? आंसर एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस। क्वेश्चन नंबर तीन, भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? आंसर मुंबई। क्वेश्चन नंबर चार, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? आंसर एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास। क्वेश्चन नंबर पांच, भारतीय महिला बैंक की स्थापना कब हुई? आंसर उन्नीस नवंबर दो हज़ार तेरह। क्वेश्चन नंबर छह, भारत का सबसे पहला बैंक कौन सा है? Answer bank of Hindustan. Question number सात, बैंक ऑफ हिंदुस्तान बैंक की स्थापना कब हुई थी? आंसर एक हजार सात सौ सत्तर ईयर। क्वेश्चन नंबर आठ, विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? आंसर वॉशिंगटन डीसी में। क्वेश्चन नंबर नौ, वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट निम्नलिखित में से किस संस्था का प्रकाशन है? आंसर बैंक विश्व। क्वेश्चन नंबर दस, बैंकिंग जगत में प्रयुक्त केवाईसी का फुल फॉर्म क्या है? Answer know your customer. Question number ग्यारह, विदेशी मुद्रा संबंधित कार्य किस बैंक का है? आंसर अपतटीय बैंक का। क्वेश्चन नंबर बारह, देश की सरकार व केंद्रीय बैंक द्वारा जारी नोट व सिक्के कौन सी मुद्रा होती हैं? आंसर वैध मुद्रा। क्वेश्चन नंबर तेरह, मुंबई स्टॉक एक्सचेंज का विश्व में कौन सा स्थान है? आंसर दसवां स्थान। क्वेश्चन नंबर चौदह, मुंबई स्टॉक एक्सचेंज को कब मान्यता मिली? आंसर तेरह अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन में मान्यता मिली। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारतीय रुपए के नोट पर कितनी भाषाओं में मूल्य का उल्लेख होता है? आंसर पंद्रह भाषाओं में मूल्य का उल्लेख होता है। क्वेश्चन नंबर सोलह, वह ऋण पत्र जिसके धन वापसी की समय सीमा निश्चित हो उसे कहा जाता है? आंसर शोधनीय ऋण पत्र। क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारतीय जीवन बीमा निगम एल आई सी की स्थापना कब हुई? आंसर उन्नीस जनवरी उन्नीस सौ छप्पन में। क्वेश्चन नंबर अठारह, बैंक की नई शाखाएं खोलने के लिए लाइसेंस किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? आंसर भारतीय रिजर्व बैंक। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, नदियों का देश किस देश को कहा जाता है? आंसर बांग्लादेश। बांग्लादेश को नदियों का देश कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बीस, पहला बायोमेट्रिक एटीएम किस बैंक ने स्थापित किया? Answer Punjab national bank. Question number इक्कीस, तारों का रंग किस पर निर्भर करता है?
आंसर तापमान। क्वेश्चन नंबर बाईस, आय रेवेन्यू के मामले में सबसे बड़ा निजी बैंक कौन सा है? आंसर HDFC बैंक आय रेवेन्यू के मामले में सबसे बड़ा निजी बैंक है। क्वेश्चन नंबर तेईस, कुल संपत्ति के मामले में सबसे बड़ा सरकारी बैंक कौन सा है? आंसर sbi कुल संपत्ति के मामले में सबसे बड़ा सरकारी बैंक है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, कितने प्रतिशत के फटे नोटों को बदलकर आप नए नोट ले सकते हैं? आंसर इक्यावन प्रतिशत के फटे नोटों को बदलकर आप नए नोट ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, भारत का जीएसटी जीएसटी किस देश के मॉडल पर आधारित है? आंसर कनाडा। भारत का जीएसटी जीएसटी कनाडा देश के मॉडल पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, दो हजार रुपए के नोट के ऊपर किसका चित्र अंकित था? आंसर डॉट मंगलयान। दो हजार रुपए के नोट के ऊपर मंगलयान चित्र अंकित था। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, देश का पहला तैरता हुआ एटीएम कहां स्थापित किया गया? आंसर कोच्चि। देश का पहला तैरता हुआ एटीएम कोच्चि में स्थापित किया गया। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, विजया बैंक और देना बैंक का विलयन किस बैंक में किया गया था? Answer bank of Baroda. Vijaya bank और देना बैंक का विलयन बैंक ऑफ बड़ौदा बैंक में किया गया था। क्वेश्चन नंबर उनतीस, इंडिया बैंक का विलय किस बैंक के साथ किया गया? Answer Allahabad bank. India bank का विलय इलाहाबाद बैंक के साथ किया गया। क्वेश्चन नंबर तीस, कौन सा बैंक पहले इंपीरियल बैंक के नाम से जाना जाता था? Answer State Bank of India. State Bank of India bank पहले इंपीरियल बैंक के नाम से जाना जाता था। क्वेश्चन नंबर इकतीस, भारत में जीएसटी लागू करने का सुझाव किस समिति द्वारा दिया गया था? आंसर विजय केलकर समिति। भारत में जीएसटी लागू करने का सुझाव विजय केलकर समिति द्वारा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, भारत में सिक्कों की ढलाई का कार्य कौन करवाता है? आंसर वित्त मंत्रालय। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, आरबीआई ने किस बैंक को अब सरकारी से प्राइवेट घोषित कर दिया है? आंसर आईडीबीआई। आरबीआई ने आईडीबीआई बैंक को अब सरकारी से प्राइवेट घोषित कर दिया है।